हेलो दोस्तों, नमस्ते। मैं अपने चैनल पे आप सबका स्वागत करती हूँ। दोस्तों, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, पॉजिटिव रहिए, पॉजिटिव सोचिए, पॉजिटिव रहेंगे, सफलता अवश्य मिलेगी। आप सब स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और लाइफ में आगे बढ़ते रहिए। डियर, अभी का जो मैं वीडियो लेकर आई हुई है आप सबके पार्टनर की करेंट एनर्जी। मैं यहाँ देखना चाहती हूँ, अगर आप नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन में हो, मेरे बहुत व्यूअर्स को मैंने देखा, कमेंट में पढ़ा कि बहुत लोग नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन में हैं, तो मैं यहाँ देखना चाहती हूँ कि आपके पार्टनर अगर आपसे बात नहीं कर रहे हैं तो क्या आपको छुपा रहे हैं, आपसे वो बात क्यों नहीं कर रहे हैं। तो चलिए बिल्कुल पॉजिटिव हो जाइए और मैं यहाँ देखना चाहती हूँ कि आपके पर्सन आपसे क्यों नहीं बात कर रहे हैं, आखिर नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन क्यों है आप दोनों में। तो चलिए बिल्कुल पॉजिटिव हो जाइए। ये ऑल साइन के लिए है, male female married unmarried सबके लिए है। तो वीडियो को पॉजिटिव होकर सुनना है, ध्यान से सुनना है और जितना रेजोनेट करे उतना लेना है, बाकी को जाने देना है। यहाँ पे बिल्कुल अपना इंटेंशन सही रखें, रिलैक्स हो जाए, ओपन माइंड हो जाए और अपने पर्सन के बारे में सोचे। चलिए बिल्कुल पॉजिटिव हो जाइए। गाइड करें, ऑल गाइड करें, दिव्य शक्ति गाइड करें, राधा रानी गाइड करें, एंजल्स प्लीज गाइड करें, एंजल्स प्लीज गाइड करें। आखिर मेरे व्यूवर्स के पार्टनर क्यों नहीं बात कर रहे हैं मेरे व्यूवर्स से? एंजल्स प्लीज गाइड करें, डिवाइन गाइड करें, ऑल आर्कएंजल्स गाइड करें, दिव्य शक्ति गाइड करें, राधा रानी गाइड करें, ऑल आर्कएंजल्स गाइड करें। चलिए बिल्कुल पॉजिटिव हो जाइए। डियर, यहाँ पे आपके पर्सन लगातार कम्युनिकेट करने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। आपके पर्सन लगातार कम्युनिकेट करने की कोशिश कर रहे हैं, बट यहाँ इनके अंदर एक रिग्रेट वाली एनर्जी मैं देख पा रही हूँ। हो सकता है काफी मही-, महीनों भी हो सकते हैं डियर, काफी महीने मुझे ज्यादा दिख रहे हैं, हो सकता है, या फिर ऑन ऑफ सिचुएशन होता रहा हो आप लोग के रिलेशनशिप में, लेकिन यहाँ पे मुझे रिग्रेट की एनर्जी आ रही है, ठीक है। देखिए यहाँ पे इन्हें ऐसा फील हो रहा है कि उन्होंने तो गलती की है, जो आप उन्होंने जो गलतियां की है वो आपसे झूठ बोले, आपको धोखा दिए और बहुत सारी बातें भी ये इन्होंने छुपाया है आपसे। तो यहाँ ये सोच रहे हैं इस वक्त ये पर्सन डियर कि आप रिजेक्ट ना कर दो उनको, ये एक्शन लेना चाहते हैं। अब इनकी एनर्जी है कि आपको पाना इनकी अब विश हो गई है। देखिए अब इनको है अन-, मतलब अंतरात्मा इनको कह रही है कि आप उनकी सब कुछ हो, और ये सच में पूछिए तो ये पर्सन के दिल में यह है कि आपको ये अब जीतना चाहते हैं, मतलब एक जीत हासिल करते हैं अपने सच्चे प्यार को पाकर। तो इनके मन में बहुत कुछ चल रहा है आपको, लेकिन यहाँ पे डाउट भी है डियर, ठीक है। इस वक्त आपके पर्सन के दिमाग में डाउट भी चल रहा है, किसी प्रकार का डाउट भी है, और आप रिजेक्ट ना कर दो या आप अपने लाइफ में किसी और के एक्सेप्ट, आपने किसी और को स्वीकार कर लिया, एक्सेप्ट कर लिया है, ये भी ये जानना चाहते हैं। और ये रिग्रेट इस बात को कर रहे हैं कि उन्होंने झूठ तो बोला है, आपको धोखा भी दिया है, चीटिंग भी किया, अगर आप नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन में हो तो डियर, ठीक है।
ये पर्सन के लाइफ में बहुत ऑप्शन भी रहे हैं डियर, ठीक है, और उस ऑप्शन को लेकर इन्होंने आपका साथ छोड़ा है, ठीक है। अब आपको वो फील जरूर कर रहे हैं, लेकिन उस बात को भी याद कर रही है पर्सन कि उन्होंने आपको इग्नोर भी किया था, ठीक है। और जब इन्होंने आपको इग्नोर किया था तो इनको ऐसा फील हो रहा है कि इस वक्त कहीं आप ना रिजेक्ट कर दो। उम्मीद आपसे लगाकर ये पर्सन बैठे हुए हैं डियर, ठीक है, सॉरी भी कहना चाहते हैं, लेकिन इनके मन में ऐसा भी फील होता है कि आप उनको कॉल मैसेज करो, आप उनसे बात करो, मतलब उम्मीदें आपसे भी है, क्योंकि इनके अंदर ये भी है कि आप रिजेक्ट ना कर दो, और आप अगर कॉल मैसेज करोगे तो इनको ऐसा भी फील होगा कि हाँ आप उन्हें ट्रू लव करते हो। लेकिन मुझे यहाँ पे दिख रहा है मेरे व्यूवर्स, कहीं ना कहीं आपका पहले से कॉन्फिडेंस लेवल काफी बढ़ चुका है, ठीक है, अपने डार्क साइड पे आपने काम किया है, इस वक्त आप कर भी रहे हो। इस रिलेशनशिप में जो भी प्रॉब्लम्स हैं, ब्लॉकेज हैं, उनको हील करने की आप कोशिश भी कर रहे हो। हर मन मुटाव को आपने दूर करने की कोशिश की है। एक कोशिश आपकी भी है कि हर कुछ सही हो जाए, मतलब कि यहाँ पे मेरे कुछ व्यूअर्स मैं देख पा रही बहुत आपने अपने अपने हार्ड वर्क किया है, सेल्फ लव किया है, सेल्फ हीलिंग कर भी रहे हो, लेकिन इसका जो इफेक्ट पड़ रहा है वो आपके पर्सन के ऊपर पड़ रहा है, जो कि ये मुझे लग रहा है कि आपका कॉन्फिडेंस जैसे जैसे बढ़ रहा है, इनकी ओवर थिंकिंग, ऐसी एनर्जी, रिग्रेट वाली एनर्जी इनकी बढ़ रही है। तो अगर आप नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन में हो तो आपके प्रति आपके पर्सन ये कहना चाहते हैं कि उन पर आप विश्वास करो, ठीक है। देखिए देखा जाए तो ये पर्सन की एनर्जी में बैलेंस ठीक से नहीं है, अब ये आपको पाना चाहते हैं, ठीक है। और ये ओवर थिंकिंग भी कभी-कभी ये कर रहे हैं कि इनसे जो गलती हुई है उन्हें स्वीकार कर लेना चाहिए, ठीक है। लेकिन इनके अंदर डियर अभी भी बोलूं तो ये कॉन्फिडेंस लेवल की अभी भी इनमें कमी है, और मैं आप में देख पा रही हूँ कि आपके अंदर जो कॉन्फिडेंस बढ़ा हुआ आपकी हीलिंग से, सेल्फ लव से, और कहीं ना कहीं आप अपने डार्क साइड पे काम कर रहे हो, या फिर इस वक्त मुझे लग रहा है मेरे व्यूवर्स आप डार्क साइड पे काम काफी कर चुके हो। यहाँ पे मैं भूलना चाहूंगी मेरे व्यूवर्स, सेक्रल चक्रा आप लोग के रिलेशनशिप में एक स्ट्रांग, मतलब एक स्ट्रांग रिलेशनशिप में ये बॉन्ड बन सकता है। लेकिन यहाँ पे मैं देख पा रही हूँ कुछ मेरे व्यूवर्स आपको अपने सेक्रल चक्रा पे काम करना होगा, ठीक है, क्योंकि वो चाहते हैं आपसे कनेक्ट करना और वो नहीं कर पा रहे हैं। तो यहाँ पे मैं बोलना चाहूंगी कि थोड़ा मेरे व्यूवर्स अगर आप मेडिटेशन करते हो तो सेक्रल चक्रा जो होते हैं उस पर आपको काम करने की जरूरत है, ठीक है। रिलेशनशिप में जो भी प्रॉब्लम्स है वो धीरे धीरे सुधार होगा, बट ये एक्शन नहीं ले पा रहे, थोड़ा सा स्लो दिख रहे हैं डियर। मुझे यहाँ पे जो नंबर्स दिख रहे हैं थ्री थ्री नाइन नंबर बहुत इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, टू नंबर इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट है, टेन नंबर आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। तो यहाँ नंबर जो मुझे दिख रही है वो है टू नाइन टेन इलेवन। तो ये नंबर्स आपके लिए खास हो सकता है, आपकी तरफ कॉल मैसेज आ सकता है, ठीक है। तो मैं यहाँ बोलना चाहूँगी कि आपको जैसे अपनी डार्क साइड पे आप काम कर रहे हो उसी तरह करो, लेकिन आपके यहाँ पे सैक्रल चक्रा मुझे दिख रहा है कि यहाँ पे आपको सैक्रल चक्रा पे काम करने की जरूरत है, जहाँ पे मेरे व्यूअर्स आपका रिलेशनशिप बेहतर से बेहतर हो सकता है, क्योंकि वो पूरी तरह एक्शन लेने के मूड में नहीं है, क्योंकि ये चाहते हैं कि अगर एक्शन लेंगे, आपसे बात करेंगे तो इनको आप रिजेक्ट कर दोगे, इग्नोर कर दोगे, क्योंकि इन्होंने आपके साथ वही किया है, तो इनके अंदर दर्द है। तो देखिए डियर, जो इन्होंने आपको दर्द दिया, ठीक है, और दर्द देकर इनको दर्द के बदले दर्द मिल रहा है। ऑप्शन बहुत रहे इस पर्सन को, फ्लर्टिंग नेचर भी रहा है, आपने कॉल मैसेज किया, कॉल मैसेज रिसीव नहीं किया, हो सकता है कॉल मैसेज रिसीव किया, आप पर गुस्सा भी किए, या फिर आपको ब्लॉक में डाला, या आपके नंबर को ब्लॉक में डाला, इस तरह की एनर्जी रही है। अब इस पर्सन को ऐसा महसूस है कि उन्होंने गलती तो की है, लेकिन एक्शन लेने में ये पर्सन के अंदर बहुत सारा डर है, कॉन्फिडेंस लेवल की कमी है डियर। देखिए आपके साथ ट्रू लव था, आपने उनको हंड्रेड परसेंट प्योर लव दिया, अब इनको एहसास हो रहा है कि आपने इनको जितना प्यार दिया, ट्रू लव दिया, शायद ही कोई इनको इतना सपोर्ट कर सकता था या कर सकती थी। आपके साथ उनको अब ट्रू लव का एहसास हो रहा है और ये पर्सन जितना आपके लिए पहले पैशनेट थे, बहुत ज्यादा शुरुआती दौर में ये जितना आपके लिए पैशनेट थे, अब वही एनर्जी फिर धीरे धीरे शिफ्ट कर रही है इनके दिल और दिमाग, इनके बॉडी माइंड सोल में। क्योंकि मुझे लग रहा है कि बहुत लोग थे डियर, ऐसा नहीं है आप दोनों के रिलेशनशिप में आप दोनों को अलग करने में बहुत लोग का हाथ था, जहाँ आप दोनों को अलग करने में कामयाब भी हुए, लेकिन आज जिस दर्द में ये पर्सन है, यहाँ पे कोई इनको सपोर्ट नहीं कर रहा डियर, ना ही वो लोग, ना फ्रेंड, ना भाई बहन, हो सकते हैं इनके कजन हो या इनके खुद के सिस्टर हो या ब्रदर हो या फिर इनके क-, मतलब होता है ना बहुत क्लोज हमारे फैमिली मेंबर्स भी होते हैं, फ्रेंड सर्किल होते हैं, हमारे पेरेंट्स होते हैं, तो अभी इनको कोई सपोर्ट नहीं करा, क्योंकि इनको अब दर्द का एहसास हुआ कि इन्होंने जो बात मानी थी किसी के कहने पर, तो आज इनको वो दर्द ही मिल रहा है और इन्होंने जो आपको दर्द दिया वो दर्द का एहसास इन्हें अब हो रहा है डियर, कि दर्द के बदले दर्द मिला। लेकिन इनको आपकी तरफ एक्शन लेने में थोड़ा सा मुझे लग रहा है बहुत कंफ्यूजन है और ये डर भी रहे डियर। लेकिन एक चीज है कि अब ये आपको पाना चाहते हैं, किसी तरह से आपको ये प्यार ऑफर करना चाहते हैं और आपके साथ अपनी दिल की बात शेयर करने की ये कोशिश करें, बट एक खालीपन है डियर, और वो अकेलापन, खालीपन कौन है? सिर्फ और सिर्फ आप हो। वो बहुत ज्यादा एहसास कर रहे हैं, लेकिन यहाँ गिल्ट की भी एनर्जी है। मुझे स्ट्रॉन्ग साइन जो दिख रहे हैं ये जेमिनाई हो सकते हैं, लियो हो सकते हैं, सैजिटेरियस हो सकते हैं, कैंसर हो सकते हैं, लिब्रा हो सकते हैं, एरिस हो सकते हैं और सैजिटेरियस तो बहुत ही स्ट्रांग मुझे दिख रहा है डियर। सैजिटेरियस, कैप्रिकॉर्न, टॉरस, ये साइन मुझे बहुत ही स्ट्रांग दिख रहा है। नंबर मैंने बता दिया डियर, नाइन, टू, टेन और इलेवन। ये नंबर आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंस रखता होगा। हो सकता है या फिर आपकी मैरिज हुई हो, या फिर आप दोनों मिले होंगे, या फिर आप दोनों का बर्थडे हो, या फिर मैरिज एनिवर्सरी हो, कुछ ना कुछ आप दोनों मिले हो, या फिर हो सकता है ये नंबर खास हो जिस दिन आप मिले, या फिर आपसे ये कांटेक्ट करें। तो यहाँ पे मैं देख पा रही हूँ खुद को कंट्रोल करते हुए नजर आ रहे हैं, लेकिन इनकी दिली इच्छा है कि आपको ये ऑफर करे, बट ये ऑफर नहीं कर पा रहे हैं। लेकिन यहाँ पे कुछ डाउट की भी एनर्जी है डियर, कुछ डाउट है जो क्लियर करना चाहते हैं, लेकिन इनके अंदर जो कॉन्फिडेंस लेवल की कमी है वो चाहते हैं डियर कि आप उनसे बात करो, एक्शन लो। लेकिन मैं देख रही हूँ कि आप अपने ऊपर बहुत ज्यादा फोकस कर रहे हो, ठीक है। आपको यह एहसास हो चला है कि हमारे लाइफ में खुशियां क्या है, प्यार क्या है, सेल्फ लव क्या है, रिस्पेक्ट क्या है। तो कहीं ना कहीं आपने समझा है और जाना है। तो देखिए डियर, बहुत मैं ये नहीं कहूंगी कि एकदम से एक्शन ये पर्सन ले रहे हैं, नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन हो सकता है, ये चाह रहे ऑफर करना, मूड स्विंग हो रहे हैं और काफी सोचते हुए ओवर थिंकिंग भी कर रहे हैं, ठीक है। हाल मैं नहीं देख पा रही हूँ। देखिए इनके पास सब कुछ है, हो सकता है अच्छी फैमिली हो, अच्छी फैमिली बैकग्राउंड हो। डियर मैं वीडियो मैं बस शॉर्ट बनाऊंगी, आवाज बहुत आ रही, मुश्किल से मैं वीडियो बना पा रही हूँ, सॉरी अगर आवाज आ रहा हो तो, ठीक है। तो इनके पास बहुत सारी खुशियां हैं, ठीक है, अवेयरनेस है, सक्सेस है, अच्छी ग्रोथ है, अच्छी फैमिली है, इनकी अच्छी जॉब है, अच्छा बिजनेस हो सकता है, सब कुछ है, पर आप उनके पास नहीं हो और उस वजह से इनके अंदर जो खालीपन है, जो बेचैनी है, वो कोई पूरा नहीं कर सकता। चाहे इनके पास कितना दौलत हो, शोहरत हो, नेम हो, फेम हो, कुछ भी हो, आप और आप हो, एक खालीपन है, एक अकेलापन है और ये पाना चाहते हैं। अब आपके लिए कुछ करना चाहते हैं, बढ़िया से बढ़िया करना चाहते हैं, क्योंकि उनको एहसास हो गया कि सच्चे प्यार की कद्र क्या होती और सबसे खूबसूरत एहसास जो दिया आपने वो आपने दिया है। चाहत इनकी बढ़ रही है, लेकिन इस वक्त देखा जाए तो ये काम पर बहुत फोकस भी कर रहे हैं, बट एक अकेलापन है और इस रिलेशनशिप पर ये काम करना चाहते हैं। इस वक्त उनको ऐसा लग रहा है कि वो आपकी तरफ ऑफर भी करें, बट ये ऐसा नहीं कर पा रहे हैं। लेकिन फिर भी एक कोशिश ये पर्सन करते हुए नजर आ रहे हैं। सब कुछ होते हुए भी एक अकेलापन इस पर्सन के अंदर है। अगर आप नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन में हो तो मैं यहाँ देख लेती हूँ वो क्या चाहते हैं, यहाँ से भी उनका नेक्स्ट एक्शन देख लेती हूँ, क्या वो चाहते हैं, क्या उन, उनकी एनर्जी है। एंजाइटी, देखिए डियर, ये मेल भी हो सकते हैं, फीमेल भी हो सकते हैं आपके पर्सन। देखिए मेल और फीमेल की एनर्जी आपसे कमिटमेंट, आपको कमिटमेंट देना चाहते हैं, आपसे मैरिज करना चाहते हैं। देखिए क्या कुछ एनर्जी आई है। देखिए करेंट एनर्जी में ये पर्सन ये काफी अपनी गलतियों का इनको एहसास हो रहा है कि इन्होंने गलती जो की उसको कैसे सुधारा जाए, ठीक है। और द एम्प्रेस की एनर्जी, आपसे मैरिज करना चाहते हैं, आपको कमिटमेंट देना चाहते हैं, लेकिन आपके बारे में जो सोच रहे हैं कि आपके पास कितना टैलेंट है, आप में एक पैशनेट एनर्जी, आपको लोग बहुत रिस्पेक्ट करते हैं, आपकी तरफ लोग अट्रैक्ट होते हैं, जबकि हो सकता है आपकी अच्छी जॉब हो, अच्छा मतलब आपकी भी अच्छी रुतबा हो, अच्छा पोजीशन हो मेरे व्यूवर्स आपका, तो ये पर्सन सोचे कि मैंने बहुत कुछ खो दिया और ये बहुत ज्यादा एंजाइटी फील करते हैं, ये सो नहीं पाते हैं और ये वजह से कभी-कभी इनकी प्रॉब्लम होती है ब्रीदिंग की और ये सो, सो नहीं पाते हैं डियर, और आपके बारे में काफी सोचते हैं कि इन्होंने जो गलती की उसे कैसे सुधारा जाए, इन्होंने पास्ट में जो गलतियां की उसे सुधारने की ये कोशिश कर रहे हैं, लेकिन आपको अवेयरनेस नारी के रूप में दे रहे हैं। सक्सेस, आप बहुत सक्सेस की ओर बढ़ रहे हो, अपने ऊपर फोकस कर रहे हो। आप हो सकता है मेरे बहुत व्यूअर्स आप लाइफ में आप आगे बढ़ चुके हो, क्योंकि यहाँ पे ये भी दिखा है कि मेरे व्यूवर्स आप लाइफ में बहुत ग्रो कर गए हो, अपने डार्क साइड पे काम किया है, अब आप अपने करियर पर फोकस करो, अपनी पर्सनालिटी पे, अपने रुतबा पर कहीं ना कहीं बहुत ज्यादा फोकस हो। अगर आप नहीं कर रहे हो तो मुझे लग रहा है डियर कि अब आपके अंदर वो एनर्जी आने लगी है कि आप कौन हो, पहचानने लगे हो खुद को। तो ये पर्सन को ये एहसास भी हो चला है डियर कि शायद आप आगे बढ़ चुके हो, लेकिन इसीलिए डाउट की एनर्जी इनको आ रही है कि क्या आप उनको रिजेक्ट कर दोगे, इग्नोर कर दोगे जैसे उन्होंने आपके साथ किया, क्या फिर आप वही करोगे। लेकिन ये पर्सन हो सकता है ये मैरिड भी हो या फिर आप मैरिड हो, लेकिन ये पर्सन को ऐसा भी फील हो रहा है कि आपको कमिटमेंट देना चाहिए। हो सकता है आप लोग ट्विन सोल हो, ठीक है, आप लोग एक दूसरे को सोलमेट समझते हो, तो यहाँ पे आपको कमिटमेंट के बारे में ये सोच रहे हैं, सेलिब्रेशन के बारे में सोच रहे हैं, रीयूनियन के बारे में सोच रहे हैं, आपके तरफ ऑफर करने की सोच है। देखिए एस ऑफ कप्स की एनर्जी, तो ये पर्सन बहुत ज्यादा आपकी तरफ बढ़ने की कोशिश कर रहे हैं, इस रिश्ते पे ये काम करना चाहते हैं और इस प्यार को एक्सेप्ट करना चाहते हैं कि आप उनके लिए सब कुछ हो, आप उनके लिए सोलमेट हो, आप उनके वर्ल्ड हो, आप उनकी दुनिया हो, मतलब अब आप सब कुछ हो, ठीक है। अब ये सक्सेस चाहते हैं, इस रिश्ते में ये काम करना चाहते हैं और ये प्यार का ऑफर भी करना चाहते हैं, कमिटमेंट देना चाहते हैं, मैरिज करना चाहते हैं, न्यू बिगनिंग चाह रहे हैं और रीयूनियन चाह रहे हैं। तो ये नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन आप लोग की हो सकती है, लेकिन ये पर्सन के अंदर पेन बहुत है डियर, और कहीं ना कहीं इस, इस पेन ने इनको बहुत कुछ सिखा दिया है कि सच्चा प्यार क्या होता है। क्योंकि अगर इन्होंने आपको दर्द और पेन दिया और जब ये इस अवस्था में थे द एम्प्रेस की, तो अब ये पर्सन आप यहाँ पे हो और पर्सन आपके यहाँ पे हैं, तो इनको ऐसा एहसास हो रहा है कि आपको इग्नोर कर कर आपकी बातों को नहीं समझा, दर्द दिया, धोखा दिया, ऑप्शन बहुत रहे, उसके वजह से आप दोनों में बहुत ज्यादा परेशानियां आई, प्रॉब्लम्स क्रिएट प्रॉब्लम्स क्रिएट हुए। अब ये पर्सन चाहते हैं आप मैरिज के बारे में सोचते थे, इनके साथ काफी फ्यूचर देखा, या फिर आप दोनों मैरिड हो, तो हो सकता है ये पर्सन अब एक न्यू बिगिनिंग चाह रहे हैं, रीयूनियन चाह रहे हैं, क्योंकि इस वक्त ये चाह रहे हैं एक्शन मुझे कम दिख रहा है, लेकिन फोर फोर की एनर्जी यहाँ आई है डियर, ठीक है। यहाँ नाइन नंबर, वहां भी नाइन नंबर था, तो nine number, three number, four number आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। तो मुझे लग रहा है बहुत जल्द ये ऑफर करने वाले हैं डियर, क्योंकि यहाँ पे बहुत सॉलिड कार्ड निकले हैं इलेवन इलेवन, यानी रीयूनियन का, कमिटमेंट का, मैरिज का।
ऑफ़र का तो बहुत जल्द ये ऑफ़र करेंगे, क्योंकि अभी ये एंजाइटी में है तो मूड स्विंग तो हो रहे हैं डियर, लेकिन अपनी गलती को स्वीकार करेंगे और आपकी तरफ़ ये ऑफ़र भी करेंगे, ठीक है? तो बिल्कुल पॉजिटिव हो जाइए, आपके पर्सन आपको चाहते हैं, गलतियों का एहसास हो रहा है धीरे धीरे ही सही, लेकिन कम से कम जो आपको उन्होंने दर्द और पेन दिया, कम से कम उन्हें एहसास तो हो रहा है कि किसी को दर्द देने के बाद लाइफ में फिर वो रिटर्न भी दर्द मिलता है, वो सेपरेशन मिलता है। जैसे आप नहीं सोए हो, उसी प्रकार ये पर्सन भी नहीं सोए। देखिए आप कहाँ हो और ये कहाँ है। अब चाहिए आप और मैरिज कमिटमेंट आपका साथ, आपका सपोर्ट, ठीक है? तो इस रिश्ते पे ये अब काम करना चाहते हैं, लेकिन यहाँ पे एंजाइटी बहुत ज्यादा है, टेंशन बहुत ज्यादा है, लेकिन कॉन्फिडेंस लेवल की यहाँ थोड़ा मुझे थोड़ी थोड़ी देर, ये बहुत मैं ये नहीं कह पाऊँगी एकदम से आपको कमिटमेंट दे रहे हैं, लेकिन इनकी थॉट्स है कि आपके साथ एक न्यू बिगिनिंग करें, सक्सेस पाए, क्योंकि इनके अंदर डर है, कॉन्फिडेंस लेवल की कमी है, लेकिन धीरे ही स्लोली स्लोली सही आपके बारे में समझ रहे हैं, जान रहे हैं और ये आपके बारे में बहुत ज्यादा फील कर रहे हैं। अब यहाँ तक ये पहुँच गए हैं डियर कि आपको कमिटमेंट दें, रीयूनियन करें, क्योंकि इनको एहसास हो चला है कि आप मेरे लिए बहुत खास हो, ऐसा वो फील कर रहे हैं। अब इनको रहा नहीं जा रहा, रात रात भर सोते नहीं है डियर, एंजाइटी होती है, डिप्रेशन होता है, अकेले रूम में बंद रहना, पास्ट को लेकर सोचना, या अपने गलतियों को बार बार सोच रहे हैं, सुधारने की एक कोशिश करें। लेकिन एक उम्मीद आपसे भी है कि आप उनसे बात कर लो। लेकिन फिर भी डियर मैं यहाँ कहना चाहूंगी, अपनी एनर्जी को देखते हुए आप, आप कोई, कोई भी ऐसी बात को, कोई दिमाग में इंट्यूशन आते हैं, उनको एक्सेप्ट कीजिए। लेकिन क्या आपका दिल कहता है कि आपको बात करना चाहिए? देखिए डियर, जहां एंजाइटी होती है तो मैं कभी नहीं कहती हूं, क्योंकि आप फीलिंग दे दोगे तो फिर इनका नेचर बदल जाएगा। तो यहाँ पे मैं इसलिए कहती हूँ कि आप कॉल मैसेज ना करें, क्योंकि आप अपने ऊपर फोकस कर रहे हो तो सही है, लेकिन अगर फोकस नहीं करो तो अपने से कॉल करोगे तो आप उनकी एनर्जी को लेकर आप डिस्टर्ब हो जाओगे, सेपरेशन में चले जाओगे, डिप्रेशन में चले जाओगे। जहां आप अपने ऊपर फोकस कर रहे हो करो, आपकी एनर्जी इतनी हाई पावर में जा रही है कि वो खुद ही आपके तरफ ये एक्शन लेंगे। लेकिन किसी के लिए नाइन नंबर है, किसी के लिए टेन नाइन नंबर है, किसी के लिए मैं देख पा रही हूँ टेन है, इलेवन है, थ्री है, फोर है, टू है। ये नंबर्स आप लोग के लिए खास हो सकते हैं डियर, ठीक है। तो चलिए, ये थी आपके पार्टनर की ट्रू फीलिंग्स, उनकी करेंट एनर्जी। तो उनका हाल देखिए, नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन है, प्यार बहुत है, बहुत ज्यादा अफसोस की एनर्जी है, गिल्ट की एनर्जी है, नींद नहीं आ रही है। इन्होंने गलती तो की है, लेकिन अब ये आपके साथ आगे बढ़ना चाहते हैं, लेकिन ये खुद पर थोड़ा अभी काम करेंगे, क्योंकि कॉन्फिडेंस इनका बिल्कुल बहुत कम मैं देख पा रही हूँ डियर। लेकिन हाँ, ये एक्शन के बारे में सोच रहे हैं, मैरिज के बारे में सोच रहे हैं। चलिए, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब कर दे, बेल आइकन जरूर दबाए dear. God bless you, thank you.